ये तो आज हम एक आठ मरले का प्लाट बनाएंगे, उसकी टू डी प्लान बनाएंगे। तो उसके लिए हम लोग पहले ग्रिड्स को ऑफ कर देते हैं। यूनिट की कमांड में जाएंगे, यूनिट चेंज करने के लिए आर्किटेक्चर में कर देंगे इसको और प्रिसीजन को डेढ़ इंच में कर देंगे। ओके प्रेस करेंगे। उसके बाद डायमेंशन स्टाइल को चेंज करना तो डी की कमांड इंटर प्रेस करेंगे और इसको न्यू कर देंगे। न्यू करने के बाद इसको कंटिन्यू कर देंगे। आगे प्राइमरी यूनिट्स को आर्किटेक्चर में चेंज करेंगे और टेक्स्ट में, टेक्स्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे, वहाँ से इसकी हाइट एक फुट कर देंगे। टेक्स्ट की हाइट एक फुट करने के बाद सिंबल एंड एरोज में जाएंगे, सेकंड पॉइंट को आर्किटेक्चर टिक में करेंगे और फर्स्ट पॉइंट को भी आर्किटेक्चरल टिक में कर देंगे और इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद इसको कॉपी ऑफ स्टैंडर्ड को सिलेक्ट करेंगे, सेट करंट करेंगे और विंडो को क्लोज़ कर देंगे। यहाँ से अब हम लोग एक लाइन ड्रॉ करेंगे जिसकी विड्थ है 45 फीट। ये लाइन ड्रॉ कर दी हमने। इसके बाद अगेन लेंथ ड्रॉ करेंगे जो कि 49 फुट और 4.5 इंचेस है, four and half inch. Again line draw करेंगे, एल की कमांड लेंगे और 45 फीट इंटर करेंगे और इस लाइन को क्लोज कर देंगे। यूसीएस आइकन को अपने ओरिजिन में करने के लिए यूसीएस आइकन पर राइट क्लिक कीजिए, यूसीएस आइकन सेटिंग और इसको अनचेक कर दीजिए। अब इसको हम लोग ऑफसेट लेंगे नाइन इंचेस की वॉल ड्रॉ करने के लिए, तो सारे एरिया से हम लोग नाइन इंचेस का ऑफसेट ले लेंगे और ये वॉल्स हमारी ड्रॉ हो गई। और एक्स्ट्रा एरिया को ट्रिम कर देंगे टी आर की कमांड से। ये एक्स्ट्रा लाइन हमने ट्रिम कर दी। अगेन हम लोग ऑफसेट लेंगे छः फुट नौ इंच का बाथरूम को ड्रॉ करने के लिए। तो उससे पहले हम लोग लेयर्स को सेलेक्ट करेंगे, लेयर बनाएंगे, इसको न्यू लेयर पे सेलेक्ट करेंगे और वॉल इधर पुट कर देंगे। और वॉल का कलर जो है वो हम लोग इसको ये ग्रीन कर देते हैं, पैरेट ग्रीन कलर हम इसको कर देते हैं। इसके बाद ओके प्रेस करेंगे, ये हमारे पास लेयर बन गई। मैं इसी तरह सारे लेयर्स को ड्रॉ करता हूँ। तो ये देखें ये सारी लेयर्स हमने ड्रॉ कर दी है। उसके बाद हम लोग जाएंगे अपने ड्राइंग की तरफ, ऑफसेट लेंगे, ओ की कमांड एंटर करेंगे और यहाँ से ऑफसेट लेंगे सिक्स फुट नाइन इंचज़।
और ऊपर से ऑफसेट लेंगे, वर्टिकल ऑफसेट लेंगे हम लोग। यहाँ से अगेन ऑफसेट ले लिया, ऊपर से ऑफसेट लेंगे सात फुट और अगेन ऑफसेट लेंगे नाइन इंचज़ की वॉल ड्रॉ करेंगे और एक्स्ट्रा एरियाज़ को ट्रिम कर देंगे। टी आर की कमांड एंटर करेंगे और इसको एरियाज़ को ट्रिम कर देंगे और एक्स्ट्रा लाइंस को भी ट्रिम कर देंगे यहाँ से। अगेन उसके बाद हम लोग एक इस सारे को सेलेक्ट करेंगे और इसको लेयर वॉल वाली लेयर में प्रेस करेंगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। अगेन हम लोग ऑफसेट लेंगे तेरह फुट साढ़े चार इंच का। बेडरूम की वॉल ड्रॉ करने के लिए हम लोग यहाँ से ऑफसेट ले लेते हैं और दूसरा ऑफसेट लेंगे सोलह फुट का। यहाँ से ऑफसेट ले लेंगे सोलह फुट, इन सारी लाइन को एक्सटेंड कर देंगे, एक दूसरे से मिला देंगे। अगेन ऑफसेट लेंगे, ओ की ओ की कमांड प्रेस करेंगे और नाइन इंचेस का ऑफसेट ले लेंगे और बाकी लाइंस को एक्सटेंड कर देंगे। ई एक्स की कमांड एंटर करेंगे, ये सारी लाइंस एक्सटेंड कर देंगे। एक्सटेंड करने के बाद बाकी एरियाज़ को ट्रिम कर देंगे टी आर की कमांड से। ये सारी लाइन को ट्रिम कर देंगे, ये हमें रिक्वायर्ड नहीं है। अगेन ऑफसेट लेंगे यहाँ से, अगेन ऑफसेट लेंगे छः फुट का और ऊपर से ऑफसेट लेंगे नौ फुट साढ़े सात इंच का। ये साढ़े सात इंच, सेवन पॉइंट फाइव इंचज़ और वहाँ से ऑफसेट ले लेंगे। अगेन ऑफसेट नाइन इंचज़ वॉल के लिए, यहाँ से हम लोग वॉल ड्रॉ करेंगे और एक्स्ट्रा लाइंस को ट्रिम कर देंगे टी आर की कमांड से। ये हमारे पास बाथरूम ड्रॉ हो जाएगा। ये सारी लाइन को ट्रिम कर दी है। ई एक्स की कमांड लेंगे और लाइंस को एक्सटेंड कर देंगे, ओपनिंग की लाइंस को एक्सटेंड कर देंगे और एक्स्ट्रा लाइंस को ट्रिम कर देंगे टी आर की कमांड से। इसको इरेज कर देंगे, ई की कमांड एंटर करेंगे और ये हमारे पास ओपनिंग ड्रॉ हो गई है। अगेन हम लोग ऑफसेट लेंगे छः फुट और नौ इंच का किचन ड्रॉ करने के लिए, यहाँ से ऑफसेट ले लिया। ऊपर से ऑफसेट लेंगे बारह फुट का और अगेन ऑफसेट लेंगे फोर पॉइंट फाइव इंचज़ का। दीवार हमारे पास साढ़े चार इंच की है और नीचे से ऑफसेट लेंगे नौ इंच का। एक्स्ट्रा लाइंस को ट्रिम कर देंगे टी आर की कमांड से। ये हमारे पास डर्टी किचन ड्रॉ हो गया है, डर्टी किचन।
अगेन ऑफसेट लेंगे दस फुट साढ़े चार इंच का। इस लाइन को पकड़ेंगे और ऑफसेट ले लेंगे। अगेन ऑफसेट नाइन इंचज़ का वॉल के लिए। ये हमारे पास मेन किचन ड्रॉ हो गया है और एक्स्ट्रा लाइंस को ट्रिम कर देंगे टी आर की कमांड से। अगेन यहाँ से ऑफसेट लेंगे टीवी लाउंज के लिए बाईस फुट और साढ़े चार इंच का। इस लाइन को पिक करेंगे और यहाँ से ऑफसेट ले लेंगे। Again offset nine inches for wall. ये हमारे पास ड्रॉ हो गया है और एक्स्ट्रा लाइंस को ट्रिम कर देंगे। ये हमने ट्रिम कर, कुछ लाइन हमने एक्सटेंड करनी है तो उसके लिए ई एक्स सी कमांड यूज़ करेंगे ओपनिंग बनाने के लिए। ये हमने एक्सटेंड कर दी और इसको ट्रिम कर देंगे। अगेन ई एक्स सी कमांड और इन दो लाइंस को हम लोग ज्वाइन कर देंगे और सेंटर वाली लाइन को ट्रिम कर देंगे। जो ट्रिम नहीं होगी उसको इरेज कर देंगे, सेलेक्ट करेंगे और ई की कमांड प्रेस करके इरेज कर देंगे। हमारे पास ओपनिंग ड्रॉ हो गई है। अगेन हम लोग ऑफसेट लेंगे यहाँ से, ओ की कमांड इंटर करेंगे और यहाँ से लेंगे फोर फीट और सिक्स इंचज़ का, यहाँ से ऑफसेट ले लेंगे और यहाँ से four point five four sorry five feet का ऑफसेट ले लेंगे और इन लाइन को एक्सटेंड कर देंगे आगे। अगेन ऑफसेट लेंगे फोर पॉइंट फाइव इंचज़, वॉल की थिकनेस साढ़े चार इंच है। एक्स्ट्रा लाइंस को ट्रिम कर देंगे और बाकी बाकी एरियाज़ को भी ट्रिम कर देंगे यहाँ से, इसको भी ट्रिम कर देंगे। अगेन ई एक्स सी कमांड एक्सटेंड करेंगे इन लाइंस को, ठीक है, और जो डिलीट होनी है वो डिलीट कर देंगे। ई एक्स सी कमांड से इसको भी एक्सटेंड कर देंगे और ये ट्रिम कर देंगे। ये हमारे पास बाथ ड्रॉ हो गया है। अगेन ऑफसेट लेंगे यहाँ से सोलह फुट, सोलह फुट का ऑफसेट लेंगे, सोलह फुट और डेढ़ इंच का, वन पॉइंट फाइव इंच का यहाँ से ऑफसेट ले लेंगे। अगेन ऑफसेट लेंगे चौदह फुट का, ठीक है, और अगेन ऑफसेट लेंगे नाइन इंचेस वॉल के लिए।
और यहाँ से भी ऑफसेट लेंगे चौदह फुट का। ये हमने ऑफसेट ले लिया, अगेन ऑफसेट नाइन इंचज़ का वॉल के लिए, और बाकी लाइन को ट्रिम कर देंगे। ऐसे बाकी लाइंस को ट्रिम कर देंगे। अगेन ऑफसेट लेंगे, ये सत्रह फुट और ग्यारह इंच का। ये हमने यहाँ से ऑफसेट ले लिया पोर्च ड्रॉ करने के लिए। अगेन ऑफसेट नाइन इंचज़ का वॉल के लिए। ये हमने वॉल ड्रॉ कर दिए और एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर देंगे। टी आर की कमांड एंटर करके इसको ट्रिम कर देंगे। अगेन एक्सटेंड कर देंगे इन वॉल्स को। हमें इस एरिया को ओपन रखना है। ई एक्स की कमांड एंटर करेंगे और इसको एक्सटेंड कर देंगे। अगेन ई एक्स और ट्रिम कर देंगे। जो ट्रिम होनी वो ट्रिम हो जाएंगी और जो नहीं होंगी उनको इरेज कर देंगे। ये हमारे पास पोर्च ड्रा हो गया है। अब हम लोग इस लाइन को भी एक्सटेंड कर देंगे और इन बीच वाली लाइन को डिलीट कर देंगे। इसको भी एक्सटेंड कर देंगे यहाँ से और बाकी लाइंस को डिलीट कर देंगे। इसको सेलेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, ई की कमांड प्रेस करेंगे और ये इरेज हो जाएगा। अब ये बाकी हमारे पास लॉन ड्रा करेंगे हम लोग इसके अंदर। तो उसके लिए हम यहाँ से लाइन लेंगे, लाइन की कमांड, और ये हमने लॉन ड्रॉ कर दिया। इसको वॉल वाले लेयर में पुट कर देंगे। ये हमारे पास लॉन ड्रॉ हो गया है। यहाँ से हम लोग चैम्फर की कमांड लेंगे, सी एच ए एंटर करेंगे और इन लाइन को हम लोग चैम्फर कर देंगे और चार फुट का हम लोग इसको डिस्टेंस दे देंगे चैम्फर करने के लिए। तो इस लाइन को सेलेक्ट करेंगे और इसको, और ये हमारे पास चैम्फर हो जाएगा। अब हम लोग इसमें डोर्स ड्रॉ करेंगे। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे। डोर ड्रॉ करने के लिए हमने यहाँ से एक लाइन लेनी है, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करेंगे इधर तक और यहाँ से इसका ऑफसेट ले लेंगे नौ इंच का। नौ इंच का ऑफसेट लेने के बाद इनको सेलेक्ट करेंगे और वॉल वाली लेयर में डाल देंगे। ठीक है, अगेन ऑफसेट लेंगे यहाँ से पाँच फुट का और यहाँ से इसको पिक करेंगे और यहाँ से ऑफसेट ले लेंगे पाँच फुट का और बाकी लाइन, इस लाइन को डिलीट कर देंगे इरेज की कमांड से और बाकी को ट्रिम कर देंगे। ये हमारे पास डोर ड्रॉ हो गया। मैं बाकी भी इसी तरह ड्रॉ करता हूँ। ये मैंने ड्रॉ कर दी है बाकी। अब इस लाइन को हम लोग एक्सटेंड कर देंगे, ई एक्स की कमांड इंटर करेंगे यहाँ से। तो ई एक्स की कमांड इंटर करता हूँ मैं यहाँ से और इसको एक्सटेंड कर देता हूँ और ये वाली लाइन को भी एक्सटेंड कर दूँगा। आउटर लाइन को मैं इरेज कर दूँगा ई की कमांड से। अब हम लोग यहाँ पे किचन का काउंटर बनाएंगे।
जिसके ऊपर चूल्हा वगैरह रखा होता है। तो लाइन लूँगा मैं यहाँ से, दो फुट का ऑफसेट लूँगा यहाँ से लाइन के लिए, दो फुट लाइन ड्रॉ करूँगा और इसको कॉन्टीन्यूसली यहाँ से आके अटैच कर दूँगा इधर। अगेन इस लाइन का ऑफसेट लूँगा मैं दो फुट और इसको इधर मिला दूँगा। यहाँ से भी मैं एक लाइन ड्रॉ करूँगा, ऑफसेट ले लूँगा मैं यहाँ से और बाकी एरियाज़ को ट्रिम कर देंगे टी आर की कमांड से। यहाँ से मैं एक लाइन ड्रॉ करूँगा, सॉरी ये लाइन ड्रॉ कर दिया मैंने, और बाकी लाइंस को ट्रिम कर दूँगा जो रिक्वायर नहीं है। ये ट्रिम कर दिया और इस लाइन को इरेज कर दूँगा ई की कमांड से। यहाँ पे हम लोग एक और ड्रॉ करेंगे तो आर्क के लिए A R C first point pick करेंगे, सेकंड पॉइंट, और ये अपनी मर्ज़ी से थोड़ा सा आर्क बना लेंगे यहाँ पे फाइव इंच का रेडियस का, और यहाँ बाकी लाइन को ट्रिम कर देंगे जो एक्स्ट्रा एरिया है। ये हमारे पास किचन के लिए काउंटर रेडी हो गया है। अब मैं एक डोर बनाऊंगा तो उसके लिए मैं रेक्टेंगल लूँगा, R E C sorry R E C की कमांड इंटर करूँगा और यहाँ से एक रेक्टेंगल लूँगा, इसको मैं विड्थ दूंगा दो इंच और हाइट दूंगा चार इंच और इंटर प्रेस कर दूंगा। ये हमारे पास एक रेक्टेंगल ड्रॉ हो गया है। अगेन रेक्टेंगल, और इसको मैं दूंगा विड्थ चार इंच और हाइट दूंगा मैं इसको दो इंच सॉरी और हाइट दूंगा मैं इसको चार चार फुट। ये हमारे पास एक पैनल ड्रॉ हो गया है। अब मैं लाइन लूँगा यहाँ से और चार फुट और दो इंच का लाइन ड्रॉ करूँगा। ये लाइन ड्रॉ हो गया। अब अगेन मैं आर्क लूँगा ए आर सी की कमांड और वहाँ से फर्स्ट पॉइंट पिक करूँगा और इस वाले पॉइंट को ला के मिला दूँगा और यहाँ से हम एक आर्क ड्रॉ कर देंगे। कोई सा भी अपने मर्ज़ी से ये इस तरह इस पॉइंट पे ला के मैं सेट कर दूँगा और एक्सटेंडेड लाइंस को मैं ट्रिम कर दूंगा टी आर की कमांड से। ये हमारे पास डोर रेडी हो गया है। इस लाइन को मैं इरेज कर दूंगा और इसको मैं ग्रुप कर दूंगा। इस सारे को सेलेक्ट करेंगे हम लोग, ठीक है, और जी की कमांड एंटर करेंगे। ये हमारे पास एक ग्रुप में हो जाएगा। फिर अगेन कॉपी करूँगा मैं इनको, यहाँ से पॉइंट पिक करेंगे, बेस पॉइंट, और ये नीचे मैं मुतअद्दिद कॉपियाँ बना लूँगा। ठीक है, अगेन मिरर की कमांड लूँगा मैं और इन सारों को सेलेक्ट करूँगा। सेंटर पॉइंट में इसको एक दे दूँगा यहाँ से और ओके कर दूँगा। तो ये हमारे पास सॉरी अगेन मिरर की कमांड, और यहाँ से इस लाइन को ड्रॉ कर दूँगा और नो कर दूँगा, हमने डिलीट नहीं करना। तो इसको मैं इन डोर्स को मैं सारों को पुट करूँगा यहाँ से। तो मैं ए लाइन की कमांड लूँगा, ए एल, इस वाले डोर को पिक करूँगा, फर्स्ट पॉइंट ये ले ये लूँगा और डेस्टिनेशन पॉइंट फर्स्ट यहाँ से ले लेंगे इसको। Again second point of the object and second point of the designation point, और येस कर दूंगा इसको स्केल करने के लिए। मैं बाकी डोर्स को भी इसी तरह ड्रॉ करता हूँ और इसको डोर वाली लेयर में पुट कर दूंगा। सारे डोर्स को मैं ड्रॉ करता हूँ। ये देखें मैंने सारे डोर ड्रॉ कर दिए हैं। अब मेन डोर को कैसे करेंगे, उसके लिए हम लोग यहाँ से मिरर करेंगे इसको, इस वाले पॉइंट को पकड़ेंगे, नीचे की तरफ लाएंगे और ये double door, double panel door हमारे पास रेडी हो गया है। सारे को ग्रुप कर देंगे जी की कमांड से और अब मैं इसको अलाइन करता हूँ। ये फर्स्ट पॉइंट लेंगे, फर्स्ट पॉइंट सोर्स पॉइंट लेंगे ये वाला हम, और इसको इधर ला के डेस्टिनेशन पॉइंट पे फिक्स कर देंगे। Second source point and second destination point, इसको मैं पुट कर लूँगा। येस करेंगे, हमने इसको स्केल करना है तो ये देखें हमने पुट कर दिया। इसी तरह मैं दूसरे को भी ड्रॉ करता हूँ तो ये सारे डोर हमारे पास रेडी हो गए हैं। अगेन मैं लाइन के कमांड लूँगा, इसका सेंटर पॉइंट पकड़ूंगा मैं और यहाँ से मैं वॉल सेलेक्ट करूँगा। सेंटर पॉइंट से मैं एक लाइन ड्रॉ करूँगा और यहाँ से ऑफसेट लूँगा मैं दो फुट का। ये ऑफसेट ले लिया मैंने यहाँ से, ये भी ऑफसेट ले लिया। अगेन इस मिड वाली लाइन को मैं सॉरी इस मिड वाली लाइन को मैं इरेज कर दूंगा ई की कमांड से और अगेन ऑफसेट लूँगा 4.5 इंचेस विंडो ड्रॉ करने के लिए। यहाँ से 4.5 अगेन 2 इंचेस ऑफसेट, यहाँ से इधर और यहाँ से इधर। ये ये विंडो का सिंबल है, बाकी लाइन को हम लोग ट्रिम कर देंगे तो ये हमारे पास ऐसे विंडो ड्रॉ हो जाएगी। इसको सारे को सेलेक्ट करेंगे और विंडो वाली लेयर में पुट कर देंगे तो ये हमारे पास विंडो ड्रॉ हो गया। मैं बाकी भी इसी तरह ड्रॉ करता हूँ सारी विंडोज़ को। ये देखिए हमने सारी विंडो को रेडी कर दिया है। अब मैं जाऊँगा लेयर्स में और लेयर में यहाँ से हम लोग टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, सॉरी टेक्स्ट वाली लेयर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से मैं वो टेक्स्ट के ऑप्शन में जाके यहाँ से एक ब्लॉक ड्रॉ करूँगा टेक्स्ट के लिए। ये मैंने ड्रॉ कर दिया। अब इसको मैं बेडरूम पुट करूँगा। यहाँ से बोल्ड पे क्लिक करेंगे और कैपिटल लेटर्स में हम लोग इसको बेडरूम ड्रॉ कर देंगे, बेडरूम लिखेंगे यहाँ पे और बाहर इंटर कर देंगे या बाहर माउस क्लिक करेंगे। या साइज़ इसका बहुत छोटा है तो मैं इसको क्लिक करता हूँ, राइट क्लिक और प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। प्रॉपर्टीज़ में यहाँ पे हमारे पास होगा टेक्स्ट हाइट, इसको मैं चेंज कर देता हूँ वन फीट पे। ये देखिए हमारे पास इसका साइज़ चेंज हो गया है। अब मैं बाकी सारों को भी इसी तरह ड्रॉ करता हूँ तो मैं इसको कॉपी करूँगा सी ओ की कमांड से इसको बेस पॉइंट पकड़ूंगा और यहाँ पे इसको ड्रॉ कर दूंगा। मैं बाकी सारों को भी इसी तरह मेंशन करता हूँ, फिर मिलते हैं आपसे। तो ये सारे मैंने ड्रॉ कर दिए हैं टेक्स्ट को। अब इस वाले को हमने जो है ना देखें, ये हमने रोटेट करना है तो इसको प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, वो फिक्स नहीं आ रहा वहाँ पे, तो रोटेशन में जाएंगे हम लोग और इसको 90 डिग्री दे देंगे। ये देखें हमारे पास रोटेट हो गया है। इसको मैं मूव कर लेता हूँ एम की कमांड से और सेंटर में ले आएंगे इधर, ठीक है। अगेन ये स्टेयर्स को भी ऐसे ही करेंगे, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, प्रॉपर्टीज़ और रोटेशन में जाएंगे, यहाँ से 90 डिग्री, ठीक है, और इसको मैं मूव कर लूँगा एम की कमांड से। ये हमने मूव कर दिया है, ये सारा मैंने फिक्स कर दिया है। तो ये देखें इसी तरह मैंने सारे टेक्स्ट को अप्लाई कर दिया है। अब मैंने यहाँ पे स्टेयर ड्रॉ करनी है, तो मैं उसके लिए टेक्स्ट को लेयर को ऑफ़ कर दूँगा। ऑफ़ करने के बाद फिर मैं इसको लाइन ऑफ सॉरी लाइन की ऑफसेट की कमांड लूँगा मैं 9 इंच का, ठीक है, और यहाँ से इसको मैं एक लाइन ड्रॉ करूँगा। सॉरी ये हमने लेयर टेक्स्ट वाली सेलेक्ट की है, मैं जाऊँगा वॉल में, फिर अगेन लाइन की कमांड एल एंटर करूँगा और यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करूँगा 3.5 फीट की। तो ये हमारे पास गलत लाइन पिक हो गया है। मैं ऑर्थो मोड को ऑन कर देता हूँ, ये हमारे पास अभी ऑफ है, तो नीचे आके ऑर्थो मोड को ऑन कर दिया मैंने। लाइन लूँगा अगेन और 3 फुट 6 इंच की लाइन ड्रॉ करूँगा एक, ठीक है। ये हमारे पास लाइन ड्रॉ हो गई। अगेन मैं यहाँ से ऑफसेट लूँगा, इसको एस्केप प्रेस करेंगे और ऑफसेट मैं लूँगा 1 फुट का स्टेयर थ्रेड ड्रॉ करने के लिए। तो मैं यहाँ से ये सारे ड्रॉ कर लेता हूँ। ये हमने ड्रॉ कर लिया। लास्ट वन को हम इरेज कर देंगे, ये सेलेक्ट करेंगे, ई की कमांड से इरेज कर देंगे और मैं इस बाउंड्री को लाइन से जोड़ देता हूँ। तो ये लाइन की कमांड लेंगे यहाँ से और इसको जोड़ देंगे ऐसे। अगेन इस सारे को कॉपी करेंगे हम लोग, तो सेलेक्ट करूँगा मैं ये सारा, सी ओ की कमांड, और यहाँ से सेलेक्ट करूँगा, इंटर प्रेस करूँगा यहाँ से और इस पॉइंट को पिक करूँगा और इस पॉइंट पे फिक्स कर दूंगा। इसके लिए आपको ऑर्थो मोड ऑन होना चाहिए। अगेन मैं लाइन लूँगा, इसको कनेक्ट करूँगा और साथ में इसको भी कनेक्ट करूँगा। ये हमारे पास स्टेयर के अंदर स्पेस हो जाएगी। तो ये हमारे पास स्टेयर केस ड्रा हो गया। इस लाइन को मैं इरेज कर देता हूँ। अब मैं जाऊँगा लेयर्स में और टेक्स्ट वाली लेयर को मैं ऑन कर देता हूँ। ये मैंने ऑन कर दिया, देखें सारे टेक्स्ट हमारे पास वापस आ गए। तो ये देखें हमारे पास सारे टेक्स्ट वापस आ गए। अब अगेन मैं यहाँ से एक ड्राइव वे ड्रॉ करूँगा, तो उसके लिए मैं लाइन की कमांड लूँगा और यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर दूँगा गैराज के बाहर, पोर्च के बाहर। तो ये हमारे पास एक ड्राइव वे रेडी हो गया है। अगेन मैं यहाँ से ऑफसेट लूँगा 1 फुट का और इस लाइन को ऑफसेट ले लूँगा।
अगेन यहाँ से ऑफसेट लूँगा मैं और एक फुट का ऑफसेट लूँगा यहाँ से, बल्कि यहाँ से मैं ऑफसेट ले लूँगा और बाकी लाइन को ट्रिम कर देंगे टी आर की कमांड से। इन लाइंस को हम लोग ट्रिम कर देंगे। अब इस सारे को मैं कॉपी करूँगा सी ओ की कमांड से, ये इन लाइन को कॉपी करूँगा मैं और इस बेस पॉइंट को पकड़ के, सॉरी अगेन कॉपी की कमांड लूँगा मैं, ये इससे कॉपी करूँगा और इसको इधर ला के फिक्स कर दूँगा। एक लाइन ड्रॉ करूँगा एल की कमांड से और इनको आपस में ज्वाइन कर देंगे और एक्स्ट्रा लाइन को मैं ट्रिम कर दूँगा टी आर की कमांड से। ये देखें, ये हमारे पास कॉलम ड्रॉ हो गया है। इस लाइन को हम लोगों ने इरेज करना है तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और ई की कमांड से इसको इरेज कर दूँगा। ये हमारे पास ड्राइंग होगा। अब मैं इसको कॉपी करूँगा, यहाँ से इसको सेलेक्ट करूँगा, सी ओ कॉपी, और इसको बाहर यहाँ पे ऑर्थो मोड को ऑफ कर दूँगा और इसको बाहर इधर फिक्स कर दूँगा, इसको ग्राउंड फ्लोर देने के लिए, टेक्स्ट देने के लिए। तो मैं इसको यहाँ से सेलेक्ट करूँगा, डबल क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास एडिट हो जाएगा। इधर मैं लिखूँगा ground floor, ground floor plan और इसको मैं एक्सटेंड कर दूँगा इस बॉक्स को, तो ये हमारे पास एक ऑर्डर में आ जाएगा। अगेन मैं जाता हूँ टेक्स्ट लेयर में, टेक्स्ट लेयर सेलेक्ट करता हूँ, इसको भी सेलेक्ट करूँगा, एम की कमांड से इसको मूव करूँगा, मैं यहाँ से पिक करूँगा, थोड़ा सा इसको हम इधर एडजस्ट कर लेंगे। ठीक है, ये हमारे पास Ground Floor Plan तैयार हो गया है। ये सारा हमारे पास ग्राउंड फ्लोर था। अब मैं इस सारे को सेलेक्ट करता हूँ First Floor के लिए और इसको कॉपी करूँगा, सी ओ की कमांड। ऑर्थो मोड को हमेशा ऑन रखना है। मैं इसकी सेम एज इसकी डायरेक्शन में First Floor को ड्रॉ करता हूँ, तो इसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे, सिर्फ हमने पोर्च, ड्राइववे और लॉन को चेंज करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये सारा हमने ड्रॉ कर दिया, इस लाइन को इरेज कर दूंगा मैं और इसको भी इरेज कर दूंगा, ये वाली सारी लाइंस को भी इरेज कर देंगे, सेलेक्ट करेंगे ऐसे, इसको भी इरेज कर दूंगा और ये भी सारा इरेज कर दूंगा कॉलम्स।
ई की कमांड से इरेज कर देंगे। अब एक लाइन लूँगा मैं एल की कमांड से और इसको ड्रॉ कर देंगे। यहाँ से मैं इसका ट्रैकिंग लूँगा और इस लाइन को इधर ज्वाइन कर दूँगा। इस सारे लाइन को सेलेक्ट करेंगे और इसको वॉल वाली लेयर में पुट कर देंगे, अप्लाई कर देंगे वॉल वाली लेयर। ये देखिए ये हमारे पास टेरेस ड्रॉ हो गया है। सिर्फ हमने यही चेंजेस करनी थी इसमें। इसको भी डिलीट कर देंगे और इसको भी डिलीट कर देंगे। पोर्च वाले को सेलेक्ट करेंगे, डबल क्लिक, एम की कमांड से पहले मूव कर देंगे और डबल क्लिक करेंगे यहाँ से एडिट करने के लिए। मैं यहाँ पे इसको टेरेस पुट कर देता हूँ। ये First Floor का हमारे पास टेरेस हो गया है। अगेन मैं यहाँ से सी ओ कॉपी करूँगा, टेक्स्ट को बाहर लेके आऊँगा, ऑर्थो मोड को ऑफ कर दूँगा, ये इधर पुट कर देंगे हम लोग और डबल क्लिक करके एडिट करूँगा। यहाँ पे मैं लिखूँगा first floor plan, sorry first floor plan, और इस बॉक्स को मैं आगे ड्रैग कर दूँगा वन ऑर्डर में पुट करने के लिए। तो ये हमारे पास ड्रॉ हो गया। इसको मैं मूव करूँगा थोड़ा सा। तो ये देखें हमारे पास ये ड्राइंग रेडी हो गई है और इनको मैं डिलीट कर दूँगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो कमेंट और शेयर लाजमी कीजिएगा। ये हमारे पास आठ मरले का प्लॉट तैयार हो गया है, डबल स्टोरी।